हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है यूट्यूब चैनल टेस्ट के अड्डे पे। तो देखिए आज ये बनाने जा रहे हैं हरी मिर्च की chutney. तो ये हरी मिर्च की chutney खास करके परांठों के साथ ही भी खाए जाते हैं। ये थोड़ी हल्की मोटी वाली मिर्ची होती है, इनसे ये chutney बना के तैयारी कर सकते हैं। तो ये ले लिया सात आठ कलियां लहसुन की और ये नौ दस हरी मिर्च। तो ये आपको chutney बहुत ही अच्छी और टेस्टी बनेगी। तो ये chutney भी बोल सकते हैं या आप हरी मिर्च का कूटा भी बोल सकते हैं। तो देखिए ये एक मिक्सी का बाउल ले लिया। तो इस मिक्सी के जार के अंदर ही इसको कट करके और तैयारी कर लेती हूँ। तो देखिए किसी तरह आपको कट करना है, इसके बहुत ही बड़े पीस में इस मिर्ची को कट नहीं करना है और इसके बीज बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि बीज से ये chutney का टेस्ट भी ख़राब होता है और बीज खाने के भी अच्छा नहीं रहता है। तो आपको हरी मिर्च का बीज कभी नहीं डालना चाहिए। सारे बीजों को इसी तरह हटा के और मिर्च को कट करके तैयारी कर लेती हूँ। तो ये देखिए सारी मिर्च को कट करके तैयारी कर ली है। मैं आपको दिखा देती हूँ कि बहुत ही बड़ा इसका पीस नहीं करना है, एकदम छोटे पीस में कट करके आपको तैयारी करना है। और इसी तरह सारे बीज भी ये हटा दिए। तो ये ले लिए सात आठ कलियाँ लहसुन की, लहसुन की कलियाँ इसके अंदर डाल के और इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो पेस्ट इसका मोटा नहीं बनाना है आपको, एकदम हल्का मोटा पेस्ट बना के आपको तैयारी करना है। तो ये देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ कि महीन फाइन पेस्ट नहीं बनाना है इसका। तो कोई भी आप जैसे इसको कूट की भी आप तैयारी कर सकते हैं। जैसे लहसुन वगैरह कूटता है तो थोड़ा बड़ा माम जस्ता होता है, उनसे आप कूटा कूटते हैं, उसी तरह आप कूट की भी तैयारी कर सकते हैं। तो ये एक पैन ले लिया, इसमें डाल दिया एक चम्मच रिफाइंड ऑयल। तो कोई भी आप या ऑयल भी डाल सकते हैं या आप घी के अंदर भी ये chutney बना सकते हैं। तो इसमें डाल देती हूँ हाफ टी स्पून जीरा। तो गोल्डन ब्राउन होने तक जीरे को थोड़ा फ्राई कर लेते हैं और फिर फिर इसके अंदर chutney डाल देते हैं। तो ये chutney बना के आप काफ़ी दिन तक रख सकते हैं और कोई भी सब्जियों के साथ आप ये chutney खा सकते हैं। पर ख़ास करके आप ये chutney परांठों के साथ खाएंगे तो परांठे के साथ बहुत ही अच्छी ये chutney लगेगी और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो आप एक बार ये chutney बना के खा लिए परांठे के साथ तो बार बार आपका मन करेगा ये chutney खाने का। तो ये देखिए इस तरह chutney डाल दिए। अब इसके अंदर डाल देते हैं नमक। तो नमक देखिए आप स्वाद के हिसाब से डालिए। तो इसके अंदर हाफ टी स्पून नमक डाल दिया। नमक डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर देना है और दो तीन मिनट मीडियम फ्लेम पे, तेज आंच पे नहीं सेकना आपको, लो या मीडियम फ्लेम पे आपको chutney को फ्राई करके तैयारी कर लेनी है।
तो बहुत ही अच्छा इसका कलर आया है, देखिए कितना अच्छा इसका कलर है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, इतनी अच्छी इसके अंदर खुशबू आ रही है। तो ये देखिए इसका कलर देखिए और अच्छे से ये तेल को ऑब्जर्व कर लिया है और बहुत ही अच्छी ये chutney बनी है, खुशबू आ रही है, बहुत ही इसमें अच्छी खुशबू आ रही है इसके अंदर। तो इसी तरह ये देखिए chutney बन के तैयारी है और परांठे बनाइए और खाइए, बहुत ही अच्छी लगेगी और बहुत ही टेस्टी लगेगी। और देखिए मैं आपको पास से दिखा देती हूँ कि कितना अच्छा इसका कलर है और बहुत ही अच्छी ये chutney लग रही है। तो गैस के फ्लेम को ऑफ कर देती हूँ और कोई भी आप कटोरी या बाउल में निकाल के और काफ़ी दिन तक ये स्टोर करके आप chutney रख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पास में लगी बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले रेसिपी में, तब तक बाय बाय, टेक केयर। Video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।